बच्चो नमस्कार गनित की कक्षा में आपका स्वागत हैं। बच्चो आज हम गनित की कक्षा में कक्षा पांचवी का अध्याय 20 आकडों का निरूपन देखेंगे और कुछ अवधारनाएं स्पष्ट करके देखेंगे। बच्चो ये पार्ट आपने कक्षा चौथी में भी पढ़ा होगा और कुछ अवधारनाई स्पष्ट की होंगे। उनी पे अधारित आईए हम एक गतिविदी करके देखते हैं। तो बच्चो आपको यहाँ पे एक चित्र दिखाई दे रहा होगा। बच्चो आपको यहाँ पे देखिए एक छोटा सा तलाप दिखाई दे रहा होगा। जिसमें कई प्रकार के जीव जन्तु आपको दिखाई दे रहा होंगे। तो बच्चो आप पहले इन चित्र में से छाटिए कि आपको कौन-कौन से जानवर दिखाई दे रहे हैं। तो बच्चो आपको यहाँ पे देखिए मचली दिखाई दे रही होगी, आपको बत्तक दिखाई दे रही है, आपको हंस, मैडक और पंडुबी चिडिया भी दिखाई दे रहे होंगे। बच्चो हमने देखे नीचे उन सभी का चित्र बना लिया आप देखे बच्चो आपको इसमें से गिनना है कि कौन से जानवर कितनी संख्या में है तो बच्चो आएए हम इन जिवजनतुओं की एक तालिका बनाते हैं तो बच्चो आपको उपर में एक तालिका दिखाई दे रही है जिसमें हमने सभी जिवजनतुओं के नाम लिख दिये हैं जैसे मचली, बतक, हंस, मैढक और पंडुपी चिडिया बच्चो आप आप नीचे चित्र में से गिनिये कि कितनी संख्या में मचली है, कितनी संख्या में बतक है, कितनी संख्या में हंस है आप गिन के उनकी संख्या को इस तालिका में भर दिजे जैसे कि उधारन के लिए आपको मैं मचली गिनके दिखाता हूँ तो देखो वच्चो यहां में चित्र में आपको एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे मचली दिखाई दे रही है तो आप तालिका में मचली के नीचे 6 लिख दीजिए इसी प्रकार आप अन्य जीवजन्तू की संख्या भी गिनके तालिका को पूरा कर लिजे अब बच्चो हमने जो तालिका तयार की है उसे हम बड़े सुन्दर तरीके से एक आलेक के रूपे निरुपित करके देखते हैं इसे ही हम आकडो का निरुपन कहेंगे तो आईए बच्चो हम इसे करके देखते हैं तो बच्चो आपको यहाँ पे एक आलेक दिखाई दे रहा है जिसमें हमने नीचे लिख दिया है प्रानियों के नाम जैसे बच्चो आपको जितने जीवजन्तू दिखाई दे रहे थे उन सभी जीवजन्तु क्योंकि वो अभी दिव एक प्रानी हैं तो उन सभी जीवजन्तुओं के नाम हमने नीचे लिख दिये जैसे मचली, बतक, हंस, मैढक और पंडुबी, चिडिया अब बच्चों आप देखिये कि यहां पे हमने उर्ध्वा धर में उनकी संख्या को दर्साया है, तो इस प्रकार बच्चों हमने नीचे में प्रानीयों के नाम को लिखा है और उपर उनकी संख्या लिखा है अब बच्चों हम समझते हैं कि इसमें हम उस तालिका के अधार पर कैसे आकडों को निरूपित करेंगे आपको उस तालिका में मचली कितनी संख्या में थी बच्चों? शे तो आप यहाँ पे तालिका में आप शे जो भाग बने हुए हुए उसे आप रंग भर दीजे एक, दो, तीन, चार, पाँच और छे तो देखे बच्चों यहाँ पे मचली की तालिका तयार हो गई बच्चों इसी प्रकार से आप हंस्क, बत्तक और जो अन्य जीव हैं उनकी भी तालिका तयार कर लिजिए अब बच्चों हम इसी अभ्यास को एक आकृति वाली गतिविदी में भी करके देखते हैं अब देखे बच्चों यहाँ पे आपको बहुत सारी आकृतिया दिखाई दे रही हैं जैसे कुछ त्रिभुज हैं, कुछ वर्ग हैं, कुछ रित हैं और कुछ आयत हैं तो आईए बच्चों हम इन आकृतियों को आकडों के रूप में निरुपित करते हैं तो बच्चों सबसे पहले तो हमें गिनना पड़ेगा कि कौन सी आकृति कितने बार आई हैं तो बच्चों हम अलग-अलग आकृति का तालिका पहले तयार कर लेते हैं तो देखो बच्चों हमने पहले एक तालिका बनाई जिसमें हमने पहले आकृति बनाया जैसे त्रिभूज, वृत, आयत और वर्ग अब बच्चो हम उन आकृतियों में देखते हैं कि त्रिभूज की आकृतियां कितनी हैं तो आईए हम त्रिभूज की संख्या गिनते हैं तो देखें बच्चो आप देखेंगे एक, दो, तीन त्रिभुच की संख्या कितनी है बच्चो तीन तो आप तालिका में त्रिभुच के नीचे कितनी लिख देंगे बच्चो तीन संख्या इसी प्रकार बच्चो आप वृत को भी गिनिये आप आयत को भी गिनिये और आप वर्ग को भी गिनिये जितनी भी संख्या आएगी उसे आप यहाँ पे तालिका में लिख दीजिए, तो आपकी तालिका पूर्ण हो जाएगी, अब बच्चो हम फिर से इसी तालिका के अधार पर एक आलेख तयार करते हैं, तो बच्चो आप आप जानी गए हैं कि आलेख तयार कैसे करते हैं, तो नीचे हमने लिख दिया आकृतियों के नाम, त्रिभुज, वृत, आयत और वर्ग और उर्ध्वादर में हमने उसकी संख्या लिख दी बच्चो आप देखेंगे हमने पिछले बार भी उर्ध्वादर में संख्या को लिखा था तो बच्चो आप ध्यान रखेगा कि उर्ध्वादर में हम संख्या को दर्साते हैं बच्चो यहाँ पे मैं उर्ध्वादर बोर रहूं उसका अर्थ है खड़ी रेखा अर्थात जो मैंने यहां पे उपर की दिशा में जो संख्या ली है उसे ही मैं उर्धवादर बोर रहा हूं तो देखे बच्चों हमने यहां पे खड़ी रेखा में हमेशा संख्या को दर्साया है तो बच्चों त्रिभुज कितनी संख्या में थी? तीन संख्या में तो अब हम यहाँ पे तीन जो भाग बने हैं उन्हें रंग भर देंगे इसी प्रकार आप वृत को भी गिनिए, आयत को भी गिनिए और वर्ग को भी गिनिए और उनकी संख्या के अधार पर यहाँ पे जितने भाग बने हैं उन्हें आप रंग भर दीजिए इस प्रकार आपकी तालिका तैयार हो जाएगी इस प्रकार हम तालिका के अधार पर उन आखडों का निरूपन असानी से कर सकते हैं अगर हमको तालिका पहले से ही बना के दी गई होगी तो हम कैसे उसे निरूपित करेंगे तो बच्चो इसमें तो हमारा काम और असान हो गया क्योंकि तालिका तो पहले से ही बन कर तयार है तो आईए बच्चो हम एक अभ्यास करते हैं जिसमें पहले से ही तालिका बनी हुई है और बच्चो मज़े की बात है कि परिच्छाओं में आपको ऐसे ही प्रश्न मिलते हैं तो आईए बच्चो हम इसका अभ्यास करके देखते हैं आपको यहाँ पे एक तालिका दिखाई दे रही है जिसमें एक संयूक्त परिवार के सदस्यों की संख्या दी गई है अब लड़के तो बच्चो यहाँ पे सभी की संख्या हमें दी गई है जैसे इस संयूत परिवार में महिलाओं की संख्या 6 है पुरुस की संख्या 5 लड़कियों की संख्या 4 है और लड़के की संख्या भी 4 है अब बच्चो हमें इसे आकडों के रूप में निरुपित करना है तो बच्चो फिर से देखिए हमने उसी प्राकार का एक आलेक तैयार कर लिया जिसमें हमने नीचे परिवार के सदस्यों के नाम लिख दिये जैसे महिला, पुरुस, लड़कियां और लड़के और फिर से हमने खड़ी रेखा में उनकी संख्या को दर्साया है तो बच्चो महिलाओं की संख्या कितनी थी? छे, तो आप यहाँ पे महिला के कॉलम में छे भागों को रंग भर दीजिये, और पुरुस की संख्या कितनी थी बच्चो? पांच, तो आप जो पुरुस का इस्तम है, खड़ी लाइन है, उसमें पांच भाग को रंग भर दीजि इसी प्रकार आप देखेंगे कि लड़कियों और लड़के दोनों की संक्या कितनी थी बच्चो चार चार तो आप यहाँ पे चार भाग को रंग दीजिए तो बच्चो आप देखेंगे कि आपको कुछ इस प्रकार का आलेक दिखाई देगा तो हमने बड़े असानी से उस तालिका को आलेक के रूप में निरूपित कर लिया हमने आकडों को तो निरूपित कर लिया परन्तु ये आकडे हमें कौन-कौन सी जानकारियां देते हैं आइए थोड़ा इस पे भी चर्चा करते हैं तो बच्चो हमने तालिका के अधार पर आलेक तयार कर लिया, अब बच्चो परिच्छा में इसी के अधार पर कुछ प्रश्ण पूछे जा सकते हैं, तो आईए हम चर्चा करते हैं कि इस आलेक के अधार पर हमें कौन-कौन से प्रश्ण पूछे जा सकते हैं, तो बच्चो आप देखिए हमसे पूछा जा सकता है कि महिलाओं की संख्या पूर्सों की संख्या से कितनी अधिक हैं। दूसरा परिवार में कुल कितने सदस्य हैं। तीसरा प्रश्ण लड़कों की संख्या पूर्सों की संख्या से कितनी कम हैं। चौथा प्रश्ण हम पूछ सकतें बच्चों, लड़कियों की संख्या महिलाओं की संख्या से कितनी कम हैं। पांचवा प्रश्ण, महिला वा पूर्सों की संख्या परिवार में कितनी हैं। और छटवा प्रशन हम पूछ सकते हैं बच्चो कि लड़के वा लड़कियों की संख्या परिवार में कितनी हैं? तो बच्चो इस प्रकार हमने देखा कि हमारा जो आलेक है वह तो एक ही है परंतु हमने उसी एक आलेक के अधार पर कितनी अलग अलग प्रशन तयार कर लिए और बच्चो इस आलेक के अधार पर हम इस सभी प्रशनों के उत्तर भी दे सकते हैं आईए बच्चो हम एक और अभ्यास करके देखते हैं कि कैसे आलेक के अधार पर हम प्रश्णों को हल कर सकते हैं तो बच्चो आपको अब एक बना बुनाया आलेक दिखाई दे रहा है जिसमें आपको कुछ बच्चो के चित्र दिखाई दे रहे हैं इसमें नीचे आप देखें तो आपको दिख रहा होगा कि बच्चो को कितने अंक मिले हैं ये दिखाया गया है जैसे पहला एक अंक पाने वाले बच्चे, दूसरा दो अंक पाने वाले बच्चे, तीसरा तीन अंक पाने वाले बच्चे, चौथा चार अंक पाने वाले बच्चे, और अंतिम का जो इस्तम है वो है पाँच अंक पाने वाले बच्चे, और जो हमारी खड़ी लाइन है उसम बच्चो की संख्या दिखाई दे रही होगी तो बच्चो आप देखिए आपको पहला इस्तम दिखाई दे रहा होगा कि एक अंग पाने वाले बच्चे कितने हैं बच्चो दो आप देखिए बच्चो एक अंग बहुत कम होता है तो देखो बच्चो सभी के चहरे उदास दिखाई दे रहे हैं और इनकी संखे कितनी हैं बच्चो दो इसी प्रकार आप देखिए कि दो अंख पाने वाले कितने हैं बच्चो एक, दो अंख भी कम होता है देखे इसका विचित्र आपको उदास दिखाई दे रहा है वैसे ही तीन अंक पाने वाले बच्चे कितने हैं? चार अब इनके चहरे खिल उठे हैं बच्चो और चार अंक पाने वाले बच्चे कितने हैं? दो और पांच अंग पाने वाले बच्चे कितने हैं आप बताईए एक तो इस प्रकार बच्चो हमने देखा कि अलग अलग अंग पाने वाले बच्चे की संख्या अलग अलग है आईए अब इस अधार पर हम कुछ प्रश्ण को हल करके देखते हैं तो बच्चो पहला प्रश्ण है कि तीन अंक कितने चात्रों को मिला था तो बच्चो आप देखिए तालिका को इसमें कितने बच्चों ने तीन अंक पाया था आप देखे बच्चो और इसे गिनिये कितने बच्चों ने चार बच्चों ने तो हमारा जवाब क्या होगा बच इसी प्रकार से आप देखे कि सुन्य अंक प्राप्त करने वाले कितने छात्रत हैं तो देखे बच्चों तालिका में तो सुन्य अंक दिया ही नहीं गया है तो सुन्य अंक प्राप्त करने वाले बच्चों की भी संख्या क्या होगी? सुन्य ही होगी इसी प्रकार तीसरा प्रश्ण है कि सबसे कम अंक कितने बच्चो को मिला तो बच्चो आप देखेंगे कि तालिका में सबसे कम अंक कितना था बच्चो एक अंक तो आप देखिए कि उसमें कितने बच्चो को दिखाया गया है आप गिन के देखिये बच्चो कितने हैं दो बच्चे तो आपका जवाब क्या होगा दो बच्चे इसी प्रकार चौथा प्रश्ण है क्या किसी छात्र को पांच अंग प्राप्त हुए हैं तो देखिये बच्चो आप तालिका में देखेंगे तो पांच अंग प्राप्त करन तो देखे बच्चों हमने तालिका के अधार पर कितनी असानी से इन सभी प्रश्णों को हल कर लिया। इसी प्रकार से कुछ और भी प्रश्ण आपको दिये गए हैं, आप उनको हल करके देखेगा। यह आपके पाठी पुस्तक में दिये गए हैं। अब बच्चों हम आगे चलते हैं और एक और अभ्यास करके देखते हैं। आप देखेंगे कि अलग-अलग बच्चे अलग-अलग खेल को पसंद करते हैं। कोई बच्चा खोखो पसंद करता है, कोई बच्चा फूटबॉल पसंद करता है, कोई बच्चा कबड़ी पसंद करता है, तो इसी प्रकार हमने उर्ध्वा धर में उस खेल को पसंद करने वाले बच्चो की संख्या दर्साई है, तो बच्चो देखें आप पहला खेल जो दि प्रेखा में उसे किस उचाई तक ले गया है बच्चों, पांच तक, तो हम कह सकते हैं कि खोखों को पांच बच्चे पसंद करते हैं, उसी प्रकार बच्चों आप देखिए कि फुटबाल पसंद करने वाले बच्चों की संख्या को हमने पीले रंग से दर्शाया है, और यह इस्तंब कहा तक जा रही है बच्चो तो आप देखेंगे तीन तक तो हम बोल सकते हैं कि फुटबॉल तीन बच्चे पसंद करते हैं इसी प्रकार बच्चो अब देखे बच्चो क्रिकेट के लिए हमने हरे रंका प्योग किया है और यह इस्तंब कहा तक जा रहा है बच्चो चार तक, तो हम कह सकते हैं कि क्रिकेट कितने बच्चे पसंद करते हैं चार उसी प्रकार हमने कबड़ी के लिए के सरीया रंग का प्रयोग किया है और ये कहां तक जा रहा है बच्चो छे तक, तो हम कह सकते हैं कि कबड़ी छे बच्चे फसंद करते हैं, अब बच्चो हम एक तालीका बना के दिखते हैं, बच्चो अब आपको यहाँ पे कुछ खाली डिबे दिखाई दे रहे हैं, अब उपर वाले खाने में हमने खेल के नाम लिखे, तो उसके ठीक नीचे उस खेल को पसंद करने वाले बच्चो की संख्या लिख दीजिए, जैसे खोखो पसंद करने वाले बच्चो की संख्या कितनी थी बच्चो, पांच, तो आप खोखो के नीचे लिख दीजिए, पांच, इसी प्रकार आप क्रिकेट, फुटबाल और कबड़ी खेल के भी नाम ल हमने तालिका से आलेग बनाया था और अभी हमने आलेग से तालिका बनाया। आए बच्छो अब हम एक और अभ्यास करके देखते हैं। अब बच्छो मैं आपको एक मज़दार ग्रिह कारे देके जा रहा हूँ। इसमें बच्चो आपको जो लूडो का पासा होता है उसका उप्योग करना है बच्चो आप देखेंगे कि उस पासे में 6 अंक लिखे हुए रहते हैं 1, 2, 3, 4, 5 और 6 तो बच्चो आपको उस पासे को लगबाग 20 बार या 25 बार फेकने हैं और आपको देखने हैं कि कौन सा अंक कितने बार आ रहा है और उसकी एक तालिका तयार करनी है जो कि आपको दिखाई देरी होगी बच्चो ये आपके पाठ पुस्तक में भी दी गई है बच्चो अब इस तालिका के अधार पर आप उसे आलेक में निरुपित कीजिएगा और ये अभ्यास आप घर में करके देखिए अगर कोई भी समस्य आती है तो आप अपने घर के बड़े बुजुर्गो या अपने सिक्छक से संपर्ख कर सकते हैं अब बच्चो हम मिलेंगे गणित की नई अवधारना के साथ तब तक के लिए नमस्कार